Hello guys, welcome to your channel SMS share market stalker. So guys, इस वीडियो में बात करेंगे बीसीजी यानी कि Brightcom group लिमिटेड। तो गाइज यहाँ पर अगर बात करें Brightcom group की तो ये नोवा लोअर सर्किट है एंड लगातार जो कि डाउन ट्रेंड पे चल रहा है। एंड अगर बात करें इसके हाई की तो करीब करीब चौबीस पच्चीस रुपए के आसपास आसपास से ये डाउन ट्रेंड पे स्टार्ट हुआ था एंड अभी जो कि पंद्रह रुपए पैंतीस पैसे तक ये नीचे आ चुका है। बावन वीक हाई की बात करें चौवालीस रुपए दस पैसे इसका बावन वीक हाई है। लो की बात करें नौ रुपए पैंतीस पैसे इसका बावन वीक लो है। तो गाइस बड़ी अनाउंसमेंट हुई है, रेजिग्नेशन प्लस जो कि एक नहीं दो दो रेजिग्नेशन यहाँ पर है, प्लस इसके अलावा एक और भी लेटर आया है। क्या लेटर है, लेटर में क्या डिस्कस हुआ है, पूरा डिस्कशन इस वीडियो के थ्रू करेंगे। सो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले, अदरवाइज एक लेटेस्ट अपडेटेड न्यूज मिस कर जाएंगे। तो गाइस अगर बात करें आज के हाई की लो की तो बिल्कुल यहाँ पर जो कि जम के बैठ गया था शेयर प्राइस लोअर सर्किट पे पांच परसेंट पे। एंड अगर बात करें इसके मैक्सिमम की तो मैक्सिमम ऑफ कोर्स यहाँ पर अगर बात करें सवा सौ रुपए के आसपास का शेयर हुआ करता था दो हज़ार इक्कीस में। एंड अभी जो कि लगातार डाउन ट्रेंड पे है, हो सकता है ये करीब करीब ग्यारह रुपए के आसपास तक ये जाए। एंड अगर बात करें इसके अलावा इसके अभी एट प्रेजेंट सिचुएशन की तो आज जो वॉल्यूम ट्रेड हुआ है वो करीब करीब सवा उनतालीस लाख इक्विटी वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। एनएससी पे बीएसई की बात करें तो बीएसई पर साढ़े तिरपन लाख इक्विटी वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। शॉर्ट एनालिसिस की बात करें नो स्ट्रेंथ है, दो वीकनेस है एंड एक अपॉर्चुनिटीज है एंड दो थ्रेट भी है, क्योंकि यहाँ पर काफी बड़ा कांड हुआ है। फेस वैल्यू दो रुपए है। एंड अगर बात करें इसके अलावा इसके सेंटिमेंट की 99% बाय का, 1% सेल, 0% होल्ड करने का सेंटिमेंट यहाँ पर नजर आ रहा है। एंड अगर बात करें इनसाइडर की तो 2020 में बड़ी बाइंग हुई है, 2022 में भी काफी बड़ी बाइंग की गई है। इसके अलावा बोर्ड मीटिंग की बात करें तो क्वार्टरली इसका रिजल्ट आ चुका है, 14 अगस्त को इसका रिजल्ट आया था। एंड अगर बात करें इसके रिजल्ट की तो यहाँ पर रेवेन्यू में उछाल देखने को मिला है जून क्वार्टर में। नेट प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट भी काफी अच्छा खासा यहाँ पर अर्न किया, 321 करोड़ का। ईपीएस की बात करें तो ईपीएस की सिचुएशन, सिचुएशन भी काफी बेहतरीन है। अगर बात करें यहाँ पर होल्डिंग की तो प्रमोटर होल्डिंग अट्ठारह पॉइंट चौवालीस परसेंट जो कि बनी हुई है एंड इसमें प्लेज भी है थ्री पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट के साथ है। एफआईआई की बात करें तो होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है जून क्वार्टर में। डीआईआई की बात करें तो डीआईआई की होल्डिंग भी डिक्रीज हुई है। एंड अगर बात करें पब्लिक की तो पब्लिक होल्डिंग में इंक्रीमेंट देखने को मिला है जून क्वार्टर में। अदर्स की बात करें तो अदर्स की होल्डिंग यहाँ पर दोबारा आई है पॉइंट जीरो वन परसेंट के साथ। एंड म्यूचुअल फंड यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर डंपिंग हुई है, एफआईआई की भी डंपिंग बढ़ी हुई है करीब करीब सात परसेंट के आसपास। एंड इसके अलावा अगर बात करें पीस कंपनी की तो Tata Elxsi, Tanla platforms, CE info system, RateGain, तो गाइस यहाँ पर काफी सारी इसकी जो कि पीएस कंपनी है, इसके पैरेलल कंपनियाँ हैं। एंड अगर बात करें इसके टोटल इक्विटी की तो टोटल इक्विटी काफी ज्यादा है, 201 करोड़ से भी ज्यादा, 202 करोड़ के आसपास इसकी इक्विटी है। 37 करोड़ जो कि प्रमोटर एंड प्रमोटर ग्रुप के पास है, एक करोड़ जो है पब्लिक के पास है, जिसमें F I I, D I I, other सब कुछ इसमें इंक्लूड है। एंड इसके अलावा अगर बात करें इसके लेटर की तो गाइज यहाँ पर लगातार जो कि काफी बड़ा बवाल हो रहा है। रेजिग्नेशन यहाँ पर सीएफओ और सीएमडी द्वारा रेजिग्नेशन दिया गया है। Leadership transition, leader transition leadership team was proposed with the responsibility, जो कि यहाँ पर एक लेटर के थ्रू ये सब बताया गया कि एक तो ये रेजिग्नेशन है, लीडरशिप जो ट्रांजिशन होती है उसका पूरा ब्यौरा दिया जाएगा। Internal communication, it was decided to promote promptly inform the company's staff about the upcoming leadership changes. Transparent and clear communication will be maintained throughout this uh, transition period to ensure minimal disruption to daily operations. तो गाइस यहाँ पर क्लियर इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कि हर किसी को पता होगा कौन अभी जो कि नेक्स्ट जो लीडरशिप चेंजेस होंगे उनका क्लियर जो कि ट्रांसपेरेंट कम्युनिकेशन होगा। एक्सटर्नल कम्युनिकेशन जो कि ऑफ कोर्स जो कि सेबी को एक इवन इंफॉर्मेशन देना, कोई भी अगर ट्रांजेक्शन हो रही है, कुछ भी हो रहा है, क्योंकि काफी बड़ी डंपिंग की गई है सीएफओ जो कि सीएमडी द्वारा। Regulatory compliance, the board acknowledge the deed of regula-, for regulatory compliance steps will be taken to engage with relevant regulatory bodies and ensure compliance with all applicable regulations uh, during this transition period. तो गाइज यहाँ पर क्लियर इंस्ट्रक्शन जो कि brightcom को की तरफ से दिया गया है, ये लेटर दिया गया है 27 अगस्त को। एंड इसके अलावा नेक्स्ट की बात करें तो ये भी एक सेम ही लेटर है, इसमें भी पूरा जो कि क्लियर इंस्ट्रक्शन है। एंड नेक्स्ट की बात करें तो यहाँ पर भी एक जो कि लगातार ये जो कि अलग-अलग अटैचमेंट था इसको इसमें। एंड नेक्स्ट अगर देखें तो 7 यहाँ पर इंस्ट्रक्शन और भी हैं, that is also related to like जो कि अभी जो लेटर दिखा रहा था पह-, पहले वाले उससे सिमिलर है। ये 1 सितंबर को ये लेटर दिया गया है। एक बोर्ड मीटिंग हुई थी एंड उस बोर्ड मीटिंग में जो कि 1 सितंबर को बोर्ड मीटिंग हुई थी उसमें क्या कुछ डिसाइड किया गया वो सारा ब्यौरा यहाँ पर मौजूद है। इसमें से ऑफ कोर्स यहाँ पर जो कि, अ, जो ट्रांजेक्शन हुई है उसको क्लियर कट ये क्लियरली बताया गया कि वो उसको ट्रांसपेरेंट रखा जाएगा, प्लस रेजिग्नेशन और वो सारी चीजें यहाँ पर डिक्लेयर की गई हैं। The board has in issue has also issued instruction to the transition leadership team, जो कि एक महीने का हो, नेक्स्ट जो कि एक महीने का हो, तीन महीने का हो, छह महीने का हो, एक वीक का हो, within a week, sorry within a week जो कि बजट है उसको प्रेजेंट करना होगा। तो गाइज ये सारे डिसीजन यहाँ पर लिए गए हैं। एंड इसके अलावा 30 सितंबर को एजीएम शेड्यूल की गई है। अब एजीएम में क्या कुछ अनाउंस होना है वो भी काफी बड़ा मैटर है। The board is taking appropriate measures to revoke the authorization of Mister M Suresh Kumar Reddy and Mister S L Narayana Raju as signatories of the company at all level. तो गाइज यहाँ पर काफी सारे डिसीजन लिए जाने हैं। अब देखना बाकी ये है कि 30 सितंबर को क्या कुछ होने वाला है। एंड लगातार जो कि नोवा ऑलरेडी जो कि इसमें लोअर सर्किट लग चुका है। तो गाइज अभी मेरे हिसाब से एक दो लोअर सर्किट और लगने, अ, के यहाँ पर आशाएं हैं एंड उसके बाद हो सकता है कि शेयर प्राइस दोबारा से वापस मोड़ पड़े, क्योंकि 12 रुपए तक यहाँ पर जाने के चांसेस लग रहे हैं। So thanks for watching the video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.